जिन्होंने आतरवादियों के ये कोट तक में गुहार लगाया था उनको छुडवाने की साही प्रक्रिया कोई की थी ये तो शुकर है कोट का उत्तरप्रदेश में कि न्याह प्रक्रिया ने उस पर रोग लगाई और आज समझ में आता है कि आखिरकार पाकिस्तान को अपना असनिके दुष्टमण अखिरेश यादफ कि ने नमारों आज लगनाहों में बैट से फारारति जन्ताफाथियों की अखिरेश यादफी से एक चैलेंज एक चुमोती करती और वह चैलेंज है अखिरेश जी यहादी हिम्मत है नैदिक्ता है मुराहिती है तो आप अपने उमिद्वारों की सूची को चारी करें कौन कहां से लड़ रहा है इस सूची को चारी करें हम सब चानते हैं यह सूची चारी नहीं होगी और क्यों नहीं होगी यह अभी आप समझते हैं मीडियावार ने मुझे इससे पहले बताया आने से पहले में कुछ अपने मीडिया की भाईों से बात कर रहा है उने कहा टिखेट तो भाई साथ बात सबसे बात सबसे बेजे जा रहे हैं गोशित नहीं की जाए नाई धसन का गोशना हुआ नतीजा पूरे हिंदुस्तान लेरा अक्रोश और इसी कारण से उमिवारू की सुची घोशित नहीं हो जाए कि आज सुबह मैंने एक मैध्वकून अक्बार में पूर्व मुख्यमंत्री समाजवादी पार्टी के लेता अखिलेश यादर जी का इंटर्व्यू पढ़ा है और मुझे तक्रीश दूई इस बात से कि अखिलेश यादर जी ने इंटर्व्यू में कहा है कि पाकिस्तान भारत का अस्नी दुश्मन नहीं है अखिलेश यादर जी का कहना कि वो पाकिस्तान को भारत का अस्नी दुश्मन नहीं मांगते हैं और भारतिय जंता पार्टी केवल और केवल भोटों की राजनिती के कारण पाकिस्तान को दुश्मन मांगते हैं दुखत चिंता जनक और शर्मना तुरंत अखिलेश जी को अपने इस बयान पर पस्चाताब करना चाहिए कि सवाय याचना करना मैं आज अखिलेश जी से लखनाओं में बैठकर चंद सवाल उचना चाहता हूँ अखिलेश जी क्या के बंदू हमारे पाई निगी जिन खिंद के बंदू के ऊपर रोगज पाकिस्तान की गोली चत्थी गोलाबारी होती है और निथ्य लोग निर्दो्स लोग पाकिस्तान यह थे लगे आतन पातल कुम्हाल पाले जाते क्या उनका चीवह थी मिल पाकिस्तान के उपर शड़ियंत्र के अंतरगत आतनकवादी हमले करता है क्या भारत का दुष्मन पाकिस्तान नहीं है आपका यह कहना कि भारत का अस्ति दुष्मन पाकिस्तान नहीं है यह तो भारतिय जंदा पाकिस्तान को दुष्मन बना रही है मैं तो इतना कहना चाहूं झाल झाल